नमस्कार गाइस, Bullish Bull Master में आपका स्वागत है। गुड मॉर्निंग। बात करेंगे NIFTY और BANKNIFTY अभी कहां पे ओपन हो रहे हैं, गैप अप ओपन हो रहे हैं, गैप डाउन या फिर साइडवेज ओपन हो रहे हैं, क्या इंपॉर्टेंट न्यूज है उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। डीआईआई और एफआईआई डाटा क्या कह रहे हैं, ग्लोबल मार्केट के बारे में भी बात करेंगे, इसी के साथ साथ क्रूड ऑयल्स के बारे में भी बात करेंगे। आज है BANKNIFTY की एक्सपायरी, कहां पे ट्रेड करना चाहिए, क्या प्लान होना चाहिए, क्या माइंडसेट होना चाहिए। क्या होता है गाइस, मॉर्निंग में अभी आप वीडियो देख रहे हो, मार्केट ओपन होने से कुछ टाइम पहले, तो अभी आपका गुड मूड है, आपको पता होगा कि आज मार्केट में क्या कर सकते हैं। एक आपने कल वीडियो देखा, एक अभी वीडियो देख रहे हो, तो यहाँ पे मूड अपना अच्छा होता है। तो सबसे पहले डीआईआई और एफआईआई डाटा देखते हैं। तो यहाँ पे अगेन डीआईआई और एफआईआई डाटा की बात करता हूँ तो this is a very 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 sideways guys. Okay, 874 plus में यहाँ पे डीआईआई डाटा है और 482 यहाँ पे एफआईआई डाटा प्लस में, आप कह सकते हो साइडवेज बुलिश डाटा कह सकते हो। ओके, बात करते हैं ग्लोबल मार्केट, तो ग्लोबल मार्केट क्या कह रहा है, डाउ जोन्स यहाँ पे साइडवेज चल रहा है 30.87 और प्लस में क्लोज हुआ है। यूरोपियन मार्केट यहाँ पे एक बुलिश क्लोज हुआ है, प्लस में क्लोज हुआ है। गिफ्ट NIFTY साइडवेज चल रहा है। ओके गाइस, एशियन मार्केट को हम साइडवेज कह सकते हैं। इसी के साथ साथ हम देखेंगे इंपॉर्टेंट न्यूज कौन सी थी जो कल आई थी 17 तारीख को। गाइस ये तीन न्यूज़ें आई है, एक इंडिया की न्यूज़ आई है, डब्ल्यूपीआई डाटा जो मैंने आपको कल ही बता दिया था, ओके, एंड यूएसए की जो दो न्यूज़ें थी वो यहाँ पे आई हुई है, ठीक है ना गाइस। बात करते हैं आज इंपॉर्टेंट न्यूज आने वाली है, दो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है। आपका जो मार्केट है वो इस न्यूज के पीछे बैठा है, फेड की इंटरेस्ट रेट का डिस्कशन के चक्कर में, और यहाँ पे इंपैक्ट बहुत हाई पड़ने वाला मार्केट के ऊपर। तो आज आज का इंतजार और है और ये डाटा आएगा आज रात को 11:30 बजे। ओके गाइस, तो बात करते हैं ये BANKNIFTY के ऊपर, NIFTY के ऊपर कल काफी असर पड़ने वाला है। आज हमें क्या करने वाला है, तो सबसे पहले चलते हैं हम अपने चार्ट पे, NIFTY के चार्ट पे आता हूं। उससे पहले यहां पे देखो गाइस, यहां पे क्रूड ऑयल को देखता हूं तो क्रूड ऑयल एवरी डे हम क्रूड ऑयल में ट्रेड करते हैं। कल क्रूड ऑयल ने हमें डाउन साइड ट्रेड दिया था, यहाँ पे जो मैंने भेजा भी था, परफेक्ट तरीके से टारगेट भी डन करवाया था, लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा आपको। ये देखो गाइस टेलीग्राम पे जैसे ही मार्केट ने बारह बज के तिरपन मिनट पे लेवल तोड़ने की कोशिश की, मैंने यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट भेज दिया फॉर एजुकेशनल सपोर्ट, क्योंकि आपको एवरी डे यहाँ पे सपोर्ट करता हूँ, लाइव आया, हर एक चीज के लिए यहाँ पे सपोर्ट करता हूँ, लेवल्स भेजे हमने, ट्रेड्स बनाए, एजुकेशनल ट्रेड बनाए, अप डाउन साइड के लेवल्स दिए, हर एक चीज यहाँ पे देता हूँ। तो अगर आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहीं से आप ज्वाइन कर सकते हो, बाकी कहीं जगह पे नहीं कर सकते हो। और अगर आप चैनल पे न्यू हो तो वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, उसका एक फायदा है सब्सक्राइबर का। मैं अभी लाइव आऊंगा, आपको डिटेल्स मिलेगी, प्लेलिस्ट पे जाओगे बहुत सारे वीडियोस हैं, वहां पे आप देख सकते हो, लर्निंग नॉलेज गेन कर सकते हो। तो गाइस क्रूड ऑयल की बात करता हूं तो क्रूड ऑयल यहाँ पे 102 पॉइंट बुलिश क्लोज हुआ है, क्रूड ऑयल यहाँ पे बुलिश कह सकते हैं। Okay, GIFT NIFTY fully sideway चल रहा है 25,460 पे, डाउ जोन्स साइडवेज क्लोजिंग हुआ है, यूएस 30 अभी 38 पे चल रहा है। गोल्ड और बिटकॉइन को हम लाइव मार्केट में देखेंगे।
तो सबसे पहले हम बात करेंगे nifty की। तो nifty मुझे लास्ट के टाइम गाइस, लास्ट के वन आवर लास्ट के काफ़ी जो एक बज के पैंतालीस मिनट से मार्केट के रिवर्सल में था और मार्केट nifty का जो है ट्रेंड में चल रहा है, तो ये ट्रेंड लाइन बन रही है nifty की। तो nifty ने क्या किया, अभी इस ट्रेंड लाइन को टच नहीं किया, या तो ये यहाँ पे ट्रेंड लाइन को टच करके ओपन हो जाएगा या फिर कल के हाई पे ओपन हो जाएगा। कल का हाई बोलते हैं तो गाइस कल जो nifty का प्रीवियस जो हाई है, ऑल टाइम हाई, nifty यहीं पे ही ओपन होगा अगेन। ओके गाइस, अब nifty के इन लेवल्स के ऊपर थोड़ा जरा गौर से सुन लीजिएगा। जब तक nifty के ये लेवल्स ब्रेक नहीं होंगे, अपसाइड के लिए लेवल्स ब्रेक नहीं होंगे, हम अपसाइड के लिए प्लान नहीं करेंगे। nifty ने एक बुलिश कैंडल बना के, पावर कैंडल बना के अगर अपसाइड की तरह रीटेस्ट लेके तोड़ेगा तो हम अपसाइड का प्लान करेंगे, अदरवाइज हम इग्नोर करेंगे। और अपसाइड जाएंगे तो गाइस थोड़ा डर डर के जाएंगे, थोड़ा मिनिमम मिनिमम क्वांटिटी से जाएंगे। और आज मार्केट हो रहा है साइडवेज ओपन। आप साइडवेज को तीन दिन से देख ही रहे हो, उससे हम साइडवेज बोलते हैं। सेम सिनेरियो आज फुल्ली साइडवेज मार्केट ओपन हो रहा है। तो अब अगर गाइज यहां से 25,450 का लेवल तोड़ता है तो पहला जो अपना पहला रेजिस्टेंस, पहला जो टारगेट रहता है वो 25,500 का रहने वाला है एज पर फिबोनाची। और नेक्स्ट जो रहेगा 25,550 और 25,600 का यहाँ पे अपसाइड के टारगेट्स रहने वाले हैं। पिछले तीन दिन से अपन लेवल बना बना के लेवल बनाने की आदत हो गई है। अब बात करते हैं 25,400 पावरफुल एक रेंज होती है, पावरफुल रेंज पे nifty क्लोज होता है। तो हम अगर यहाँ से ट्रेंड लाइन तोड़ेगा गाइस तो हम पहला जो सपोर्ट है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट मेजर सपोर्ट है, वो हमारा यहाँ पे रहने वाला है। अगर यहाँ से लेवल टूट गया, अगर यहाँ से लेवल टूट गया तो गाइस nifty कहीं पे भी सपोर्ट ले सकता है। देखो कल यहाँ पे भी लेके 350 पे भी चला गया, तो 350 और 340 का nifty का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। हम यहाँ पे आएंगे, रिवर्सल मिलेगा तो। और याद रखिए गाइस nifty का एक बॉक्स बनता है, एक रेक्टेंगल बनता है, और इस रेक्टेंगल के अंदर जब तक nifty है, इस 300 की रेंज के अंदर तब तक nifty है, तब तक हम थोड़े रिस्की हैं, हम साइडवेज हैं। तो याद रखिएगा गाइस, जब तक इस डब्बे के अंदर है हम साइडवेज रहेंगे, डब्बे से बाहर निकलेगा तो हम बुलिश की तरफ प्लान करेंगे, डब्बे से डाउन साइड बाहर निकलेगा तो हम डाउन साइड जाएंगे, जो कि ये जो पूरी लाइन है ना गाइस, ये डायरेक्ट अपने को डाउन साइड में मिलने वाली है। तो वेट करो, हो सकता है ये इंतजार कल आपका जीरो टू हीरो में nifty खत्म कर दे, क्योंकि कल फेड डाटा का रिजल्ट आने वाला है। इस चीज को ध्यान से समझिएगा। ओके गाइस, तो अब बात करते हैं डाउन साइड के लेवल्स फटाफट से बना देता हूं कि अगर 25,300 का लेवल टूट गया तो हमें क्या प्लान करना है। तो पहला टारगेट, दूसरा टारगेट रहने वाला भैया 200 का, और तीसरा जो टारगेट रहने वाला है वो यहाँ पे है। 200 पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट होता है गाइस, हम इसे मिस नहीं कर सकते। या फिर 200 को छोड़ के आप इसको यहाँ पे लाओ, this is powerful support for Nifty. Okay guys, अब बात करेंगे अगर यहाँ से लेवल तोड़ेगा पच्चीस एक सौ पच्चीस का तो ही हम पच्चीस हज़ार के लेवल्स पे जाएंगे। ओके, जो कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। मार्केट अगर टूटेगा तो बड़ा टारगेट यहाँ पे सामने नजर आ रहा है और अप साइड के लिए डर डर के जाएंगे। आप भी ये लेवल्स बना लेना। ओके, अब बात करते गाइस bank NIFTY की। भैया आज इसकी एक्सपायरी है और कल हम ऑलरेडी कह चुके थे, कल मैं पूरे दिन आपके साथ लाइव था और लाइव में बताया था कि भाई जब तक ये इस रेंज के अंदर है हम रिस्की हैं और मार्केट प्रीमियम खाता है, फुल प्रीमियम खाया मार्केट ने, और जब तक इस डब्बे के अंदर है गाइस, अगेन बोल रहा हूँ हम रिस्की हैं, और जब तक ये बावन हज़ार के ऊपर है, फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर है, हमें कुछ बड़ा मूवमेंट नज़र नहीं आएगा। क्योंकि जब ये बावन हज़ार का लेवल तोड़ेगा ना तो गाइस हो सकता है अपन टू हंड्रेड ई एम ए तक चले जाएं, टू हंड्रेड। तो आज देखना ये होगा कि ये लेवल ब्रेकडाउन BANKNIFTY करता है तो ही हम डाउन साइड जाएंगे, और यहाँ से ये लेवल हाई तोड़ेगा तो गाइस अप साइड के लिए भी, क्योंकि ऑल टाइम हाई के नज़दीक है अपन, ठीक है ना, पाँच सौ सात सौ पॉइंट दूर है bank NIFTY में, तो अप साइड के लिए लेवल्स कौन से कौन से रहेंगे वो निकालेंगे पहले। तो अप साइड के लिए गाइस ये लेवल तोड़ता है बावन हज़ार का, तीन सौ का एक लेवल तोड़ता है तो हमारा पहला जो टारगेट रहने वाला गाइस वो है बावन हज़ार चार सौ का, और नेक्स्ट टारगेट रहने वाला है वो बावन हज़ार पाँच सौ का। छोटे छोटे लेवल्स यहाँ पे रहने वाले हैं। डाउन साइड लेवल तोड़ता है, देखो बावन हज़ार एक सौ का लेवल, पिचासी का लेवल तोड़ता है तो देखो बावन हज़ार पे बड़ा टारगेट नज़र नहीं आ रहा। लेकिन अगर गाइस यहाँ पे लेवल ये टूट गया तो गाइस छोटे छोटे लेवल से अपन डाउन साइड के लिए ये लेवल्स आपको नज़र आ रहे हैं bank NIFTY में, ठीक है ना। अगर bank NIFTY इक्यावन हज़ार छः सौ सड़सठ का लेवल तोड़ दिया ना गाइस तो एक छोटा मोटा टारगेट नहीं, एक अल्टीमेट टारगेट अपने को डाउन साइड देखने को मिलेंगे। तो डाउन साइड जब भी लेवल्स में एक्टिव होंगे तो मज़ा आ जाएगा, लेकिन अभी जब तक साइडवेज है हम साइडवेज फुल साइडवेज रहेंगे। मार्केट एक ट्रेंड लाइन में था, शाम को ट्रेंड लाइन तोड़ता है तो बावन हज़ार के आसपास भी चाहे तो ओपनिंग कर सकता है। मार्केट एक फुल्ली साइडवेज ओपन होने की कोशिश कर रहा है। ओके गाइस, तो मार्केट फुल साइडवेज ओपन होने की कोशिश कर रहा है और देखो शाम के टाइम जाते जाते ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक किया, लेकिन ब्रेक तो किया लेकिन वो अपने जोन के अंदर ही था गाइस, कल के अपने जोन के अंदर था, तो हमने कुछ भी प्लान नहीं किया। और आज इसकी एक्सपायरी थी bank NIFTY की, तो हम बीटीएसटी में क्यों रिस्क लें। ओके, बात करता हूँ गाइस फिन NIFTY की, तो फिन NIFTY का सेम सिनेरियो है। कल फिन NIFTY का मैंने ना आपको मैक्स पेन बताया था, मैक्स पेन स्ट्रेटेजी। जैसा कि गाइस आपको पता है चौबीस हज़ार पे देखो क्लोजिंग हुई है, तेईस हज़ार नौ सौ इक्यानवे। मैं मैक्स पेन एवरीडे बताता हूँ गाइस, ये 80% टू 90% मैक्स पेन सही होता है। आप देख रहे हो पिछले चार दिन से चार एक्सपायरी अपनी सही जा रही है मैक्स पेन स्ट्रेटजी पे कि भैया आज एक्सपायरी यही होगी। फिन NIFTY की एक्सपायरी का हमने यही बोला तो फिन NIFTY की एक्सपायरी यही हुई कि भैया चौबीस हज़ार का प्रीमियम जीरो हो जाएगा। आज bank NIFTY की एक्सपायरी है तो मैक्स पेन को देखेंगे, तो मेरे साथ लाइव आ सकते हो, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। ओके गाइज, अब बात करते हैं मिड कैप NIFTY की। तो मिड कैप NIFTY एक अपने पावरफुल सब ट्रेंड लाइन सपोर्ट पे है। याद रखिएगा गाइस, ये एक हेड एंड शोल्डर भी बना रहा है, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर आपको पता हो गया होगा। अब ये रीटेस्ट लेने आया है, अगर ये वापस हाई तोड़ देता गाइस तो एक अल्टीमेट अपने को रॉकेट बनते हुए नजर आएगा। मान लो कि NIFTY, BANKNIFTY सब कुछ बुलिश चले जाएंगे तो मिड कैप में थोड़ी नज़रें बना के रखिएगा, क्योंकि मिड कैप की परसों मंडे को एक्सपायरी थी तो आज इसका प्रीमियम बहुत सही रहेगा, तो इसका थोड़ा ध्यान रख लीजिए, अदरवाइज वापस अपन टू हंड्रेड ई एम ए पे आ जाएंगे। तो ये लेवल्स का ध्यान रखिएगा। और एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई बहुत इंपॉर्टेंट है। एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे तो ही BANKNIFTY में हम फुल्ली प्लान करेंगे। Okay guys, thank you.